स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत पेपर हल करवाने का प्रयास किया जाएगा। paryavaraniye adhyan, rastra gaurav और जीए वगैरह का जो भी होता है, यानी General Awareness के प्रश्न, तो कुल मिलाकर के ये मिक्सचर क्वेश्चंस होते हैं। एक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी का नाम शायद मुझे नहीं पता है, क्योंकि जब पेपर स्टूडेंट्स ने मेरे पास सेंड किया तो उसकी यूनिवर्सिटी का नाम मेरे पास नहीं आया था, तो पेपर मेरे पास आया। अगर आप भी मेरे प्यारे दोस्तों चाहते हैं कि आपका पेपर हल करवाया जाए तो ध्यान रखेंगे, आप जो है इक्यानबे इकसठ इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर क्या करेंगे, आप व्हाट्सएप एसएमएस कर दीजिएगा मेरे प्यारे दोस्तों। आप व्हाट्सएप एसएमएस क्या करेंगे, आप जो है फ़ोटो की पिक्स जो है आप अच्छे तरीके से क्या करेंगे, आप फ़ोटो की पिक्स को खूब अच्छे तरीके से मेरे प्यारे दोस्तों खींचेंगे ताकि आपका जो है क्लियर दिखाई पड़े। कैमरे जो कैमरा का फ्लैश होता है उसको जला लीजिएगा, उसके बाद में फ़ोटो लीजिएगा। उसके बाद में हो सकता है तो आप पीडीएफ जो है बना करके भेजिएगा। पीडीएफ बना करके भेजेंगे तो क्या होगा, पीडीएफ में मेरे पास जो है सीरियल वाइज आ जाएगा, तो उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि पेपर बनाने में बहुत परेशानी होती है। आपकी पेपर जैसे सेंड किया आपने तो हो सकता है जो पेपर जो है पेज वन का था क्वेश्चंस, वो हो सकता है बीच में कहीं पर फंस गया, तो उसको ढूंढना पड़ता है, ज़्यादा समय नष्ट होता है। तो इसलिए मैं जो है पेपर हल नहीं करवा पाता हूँ। मेन रीज़न यही है कि प्रश्न पत्र प्रश्न को ढूंढना पड़ता है। वैसे मेरे सामने अगर पेपर हो तो उसको हल करने में कोई समस्या ना हो, लेकिन जब उसको प्रश्न ढूंढना पड़ता है, मोबाइल में प्रश्न देखो, उसके बाद में फिर प्रश्न का उत्तर ढूंढो, तो इसमें क्या होता है मेरे पास थोड़ी प्रॉब्लम्स होती है। तो इसलिए आप क्या करें, पीडीएफ बना करके मेरे पास सेंड करें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में। अगर पीडीएफ नहीं बना सकते हैं तो आप जो है पेपर सेंड करें, लेकिन सीरियल वाइज सेंड करें। मतलब एक पेपर की एक फ़ोटो खींची तो उसको सेंड कर दे मेरे पास, उसके बाद में फिर दूसरे पेज की खींची उसको सेंड करें, उसके बाद में तीसरे, तो इस प्रकार से थोड़ा सा समय निकालिए और कर दीजिए, तो आपको आंसर की देने का मैं प्रयास करूँगा। और ध्यान रखेंगे इसमें जो है हर एक पेपर में दो तीन चार क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव कैसे होते हैं, जो कि कॉम्प्लीमेंट क्वेश्चन होते हैं, संपूरक प्रश्न होते हैं, तो उसके आंसर जो होते हैं आपके इधर उधर हो सकते हैं। बात ध्यान रखें, दो तीन प्रश्न होंगे उसके आंसर ही मैं नहीं बताऊँगा, जो डाउट्स होगा उसके आंसर नहीं बताऊंगा, तो एक आध क्वेश्चन आपके ऐसे मिल जाएंगे पेपर में, ठीक। अब चलिए यहाँ पर जो है समझाने का प्रयास करते हैं। पेपर आपका अंग्रेजी और हिंदी दोनों फॉर्म में होगा, और जितने भी लोग हमको देख रहे हैं ना, सभी लोग फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पेपर आपका अंग्रेजी में होगा, यहाँ पर अंग्रेजी लिखी होगी, यहाँ पर हिंदी उसी की, तो अंग्रेजी हिंदी दोनों में आप देखिएगा। अंग्रेजी वाले छात्र छात्रा हैं तो ये देख लीजिएगा, हिंदी वाले हैं तो ये देखिएगा, ओके। यहाँ पर ऑप्शन वगैरह में जो दिया होगा वो जो इंग्लिश में दिया होगा वही हिंदी में दिया होगा। मतलब अगर मैं बताऊंगा कि हिंदी में बताऊंगा तो अंग्रेजी में आप यहाँ पर देख लीजिएगा अंग्रेजी वाले। और जैसे इसका हमने बताया कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, मान लेते हैं इसका हमने बताया कि जो है आ, कुछ भी हमने बता दिया इसका कि जो है, मान लेते हैं हमने बता दिया कि जो है यहाँ पर हमने बता दिया, क्या बता दिया मेरे प्यारे दोस्तों, हमने बता दिया यहाँ पर मदन लाल बता दिया, ऑप्शन डी वाला, वैसे डी ही करेक्ट है तो हमने बता दिया डी वाला ऑप्शन। अब यहाँ पर भी डी ऑप्शन वही मिलेगा, यानी कि ये ऑप्शन मतलब डी ही आपका करेक्ट होगा, ध्यान रखेंगे इतनी बात। तो चलिए मतलब जो डी हिंदी में होगा सही तो डी अंग्रेजी में भी सही होगा, यह बात ध्यान रखेंगे। ओके, अब चलिए मैं प्रश्नों की कतार को स्टार्ट करता हूँ। फटाफट से वीडियो को लाइक, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप्स वगैरह में, सभी दोस्तों को बुला लीजिए। आपकी जो है आंसर की आपके सामने आ रही है और विश्वविद्यालय के बहुत सारे जो है पेपर हुए हैं उनके भी आंसर आपके सामने देने का प्रयास करूँगा, तो आप पेपर ज़रूर सेंड करें। ओके, चाहे सोशियोलॉजी मतलब कि अन्य सब्जेक्ट का भी आप सेंड करने का प्रयास करेंगे, हिंदी वगैरह का भी सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। उसको दे, देखने का मैं प्रयास करूँगा और जल्दी उसके आंसर को अभी आपको देने का प्रयास करूँगा, ठीक। तो जो भी कुछ होगा वो आंसर आपको देने का प्रयास किया जाएगा। और ध्यान रखेंगे आपके जो है 2022 के कोर्सेस स्टार्ट कर दिए गए हैं और 2022 के जो है सिलेबस की एक प्रकार से वीडियो आपके सामने अब आएंगी। 2022 के जैसे सेकंड ईयर, फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर की अलग अलग तरीके से आपके सामने सिलेबस डिस्कशन बोर्ड पर मैं कर रहा हूँ इस समय, तो जल्दी आएगी। और सुबह जो है एक प्रकार से 10 बजे टाइम है आपका फर्स्ट ईयर का, ध्यान रखेंगे। अब सेट करेंगे धीरे धीरे, सेकंड ईयर का भी टाइम सेट हो जाएगा और, और जो है लास्ट ईयर का भी टाइम आपका सेट कर देंगे। ओके, समस्या की कोई बात नहीं, जल्दी आपके सामने निर्णय लिया जाएगा। ओके, प्रश्न संख्या एक देखें, काकोरी षड्यंत्र मामले में, काकोरी षड्यंत्र मामले में किस स्वतंत्रता सेनानी को फांसी नहीं दी गई थी? तो भैया किसको दी गई थी? तो किसको दी गई थी? तो जो है बिस्मिल्लाह खान, सॉरी जो है अशफाक उल्लाह खान को दी गई थी, राम प्रसाद बिस्मिल को भी दी गई थी, रोशन सिंह को भी दी गई थी। कब? 19 दिसंबर 1927 को। 19 दिसंबर 1927 ईस्वी को काकोरी षड्यंत्र मामले में जो है अशफाक उल्लाह खान, राम प्रसाद बिस्मिल और रोशन सिंह को फांसी दे दी गई। जबकि यहीं पर जो व्यक्ति थे मदन जो है लाल धींगरा, मदन लाल धींगरा जो है इनको फांसी नहीं दी गई थी। ऑप्शन इसका डी करेक्ट आंसर होगा। ठीक, आगे समझते हैं। दूसरा नंबर प्रश्न देखिए, अंग्रेजी वालों भी देख लीजिएगा, इधर लिखा हुआ है, यानी which India ruler was born in the fort जो है फोर्ट ऑफ जो है सिनबेरी, मतलब कह रहा है सॉरी शिवनेरी। तो किस भारतीय राजा का जन्म शिवनेरी के किले में हुआ था? तो कौन है भैया शिवनेरी के किले में? तो माता जीजाबाई के गर्भ से उत्पन्न हुए। कौन, क्या नाम है उनका? जीजाबाई किसकी माता का नाम था? शिवाजी के, वीर शिवाजी के, यानी छत्रपति शिवाजी। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा, छत्रपति शिवाजी के। एक प्रकार से क्या छत्रपति शिवाजी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो शिवनेरी के किले में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? शिवनेरी के किले में हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, तीसरा नंबर। तीसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर विजिबल हो पा रहा होगा, दिखाई पड़ रहा है मेरे भाई? अगर नहीं दिखाई पड़ा तो उसको भी बताने का प्रयास करेंगे। चलिए दिखाई पड़ रहा है ना, यहाँ पर देखेंगे तीसरा प्रश्न, सौर सेल किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? सौर सेल किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है कौन? सौर सेल। ओके, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ओके, ध्यान रखेंगे। या फिर अगर यहाँ पर प्रकाश ऊर्जा मिलता तो अभी हम लगा देते, क्योंकि प्रकाश ऊर्जा को भी एक प्रकार से विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है सौर सेल, ध्यान रखेंगे इस बात को। ओके, आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने है चौथा नंबर। चौथा नंबर प्रश्न देखेंगे, थोड़ा कम दिखाई पड़ेगा क्योंकि जिसने भी पेपर भेजा उसका कैमरा ठीक ठाक नहीं था शायद। चले देखिए अगला प्रश्न है आपका चौथा नंबर, देखिए अंग्रेजी वाले देख लीजिएगा, हिंदी वाले देखिए। सी एफ सीज, क्या C F C, C F Cs जो है आ, का प्रयोग होता है, कहाँ पर प्रयोग होता है भैया सी एफ सीज़ का? तो सी एफ सीज़ का जो प्रयोग होता है आपका वह होता है एरोसोल जो है प्रोपेलेंट्स में। किस में होता है? इसमें होता है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। ओके, अगर बात की जाए जो है जो सी एफ सीज़ होती है, जो सी एफ सी गैस होती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको कहा जाता है, ये paryavaraniye adhyan का प्रश्न है। तो सी एफ सी जो होती है उस वो कहाँ से निकलती है अगर पूछा जाता तो कहाँ से हो जाता है? रेफ्रिजरेटर से निकलती है, रेफ्रिज रेफ्रिजरेटर से आपकी निकलती है, एयर कंडीशनर से आपकी निकलती है क्या मेरे प्यारे दोस्तों? तो क्या निकलती है? सी एफ जो है सी एफ सी गैस। लेकिन पूछा जा रहा है प्रयोग होता है तो एरोसोल जो है प्रोपेलेंट्स में प्रयोग होता है जो है किसका? सी एफ सीज़ का। आगे बढ़ते पाँचवा नंबर प्रश्न। पाँचवा नंबर प्रश्न आपके सामने है। पाँचवा नंबर प्रश्न पूछा गया था कि भारत में किस वर्ष सती प्रथा को अवैध घोषित किया गया? भारत में किस वर्ष सती प्रथा को अवैध घोषित किया गया था? तो भारत में बात की जाए अठारह सौ उनतीस ईस्वी में घोषित किया गया था। अठारह सौ उनतीस ऑप्शन इसका भी करेक्ट होगा। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में घोषित किया गया था और दिन था चार दिसंबर का, और लॉर्ड विलियम बेंटिक उस समय कौन थे? गवर्नर थे। ठीक, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते थोड़ा सा अगला प्रश्न देखिए मेरे भाई, अगला प्रश्न आपके सामने क्या है? अगला प्रश्न है छठवां नंबर प्रश्न देखिए आप सभी लोग, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों? तो छठवें नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन दिया है सिख धर्म के गुरु नानक के बारे में जानकारी, मतलब गुरु नानक सिख धर्म से थे, बिल्कुल थे। जो है अजीबिक मखिली पुत घोसल बिल्कुल ठीक ठाक है। बौद्ध धर्म आनंद ठीक है भाई। यहाँ पर जो ये जो है कन्फ्यूसियाज मतलब कि जो है कन्फ्यूसियानिज्म जो है यह एक प्रकार से कन्फ्यूशस के द्वारा नहीं बल्कि जो है एक चीनी थे, उनका नाम था कुंग जो है कुंग फू तुसु, कुंग फू तुसु उनका नाम था, और उनके द्वारा जो है एक यह वाद प्रतिपादित किया गया था। निज्म जिस भी शब्द के अंत में लगा उसका मतलब होता है हिंदी में वाद, समझे, ठीक है। तो मेरे भाई आपको समझना यहाँ पर यह होगा कि आखिरकार आपसे पूछ क्या रहा था, पूछ क्या रहा था कि कौन सा युग्म सही नहीं है, तो यही आपका डी वाला सही नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आप लोग भी बताने का प्रयास करें, चैट सेक्शन में आप लोग बताने का प्रयास करें, चैट सेक्शन खुला हुआ है, आप लोग बताने का प्रयास करें। ओके, आ, सभी लोग फटाफट से आंसर देने का प्रयास करेंगे। मैं आपको दो सेकंड का समय दूंगा। ओके, दो सेकंड का समय दूंगा ताकि समय ज़्यादा नहीं लेना है और समय को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है। सतवां नंबर प्रश्न देखिए, पूछा गया था निम्नलिखित में से किसकी अधिकतम गति होती है? निम्नलिखित में से किसकी अधिकतम गति होती है? Which of the following has maximum speed? Light या फिर एयर या फिर साउंड या फिर वाटर, मतलब जलीय करंट की किसकी होती है? वाटर करंट की होती है या ध्वनि की होती है, हवा की या विद्युत की? तो सबसे ज़्यादा जो है अधिकतम गति किसकी होती है? विद्युत की होती है। किसकी होती है? विद्युत की होती है मेरे प्यारे दोस्तों। किसकी होती है? विद्युत की होती है।
अगला प्रश्न आठवां नंबर प्रश्न आपके सामने लाने का प्रयास। आठवां नंबर प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर विजिबल हो पा रहा होगा। सीपीसीबी का पूरा नाम क्या है? सीपीसीबी जो है स्टैंड्स फॉर, सीपी सीपीसीबी का पूरा नाम क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? ए ऑप्शन दिया है साइबर प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, बी ऑप्शन दिया है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड बोर्ड, सी ऑप्शन दिया है नियंत्रण प्रदूषण केंद्रीय बोर्ड और डी ऑप्शन दिया था आपको केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा आपका क्या? सीपीसीबी। सीपीसीबी का करेक्ट आंसर जो होगा, सीपीसीबी का जो फुल फॉर्म होगा मेरे प्यारे दोस्तों आठवें नंबर का, वह क्या होगा? वह होगा मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। क्या? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड अर्थात central pollution central board, central pollution sorry control board, central pollution control board जो होगा इसका फुल फॉर्म होगा, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा मेरे प्यारे दोस्तों। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी। ओके, ध्यान रखेंगे। <coughs> आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, नौवां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आज विजिबल हो पा रहा है। नौवां नंबर प्रश्न देखिए, अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था, बहुत ही सहज प्रश्न था। Who is the author of जो है अभिज्ञान शकुंतलम? तो भाई सभी लोगों को पता होगा महाकवि कालिदास जी जो हैं उन्हीं के द्वारा लिखी गई है अभिज्ञान शकुंतलम। आपसे पूछे मेगस्थनीज किसने लिखा है, सॉरी जो है इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, तो मेगस्थनीज ने लिखा। ओके, ध्यान रखेंगे, यही प्रश्न एग्जाम से बनता रहा है। आगे देखिए दसवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया है। आगरा की स्थापना किसने करी थी बताइए? अकबर ने करी थी, सिकंदर लोदी ने करी थी, कि हेमू ने करी थी, कि अलाउद्दीन खिलजी ने करी थी? तो भैया किसने करी थी, किसने करी थी आगरा शहर की स्थापना? दसवें का करेक्ट आंसर क्या होगा? सिकंदर लोदी ने करी थी। किसने करी थी? सिकंदर लोदी ने करी थी। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी ने करी थी, जो कि आगरा जो है मुगलों के समय में क्या रही है, मुगलों की एक प्रकार से राजधानी रही है आगरा, ध्यान रखिए कुछ समय तक। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अकबर ने आपसे पूछेगा, अकबर तो दीन इलाही धर्म के बारे में पूछता तो अकबर ने चालू किया था। हेमू और अकबर के बीच में युद्ध हुआ था जब अकबर नौ साल के थे, तब पानीपत का द्वितीय विश्व द्वितीय युद्ध हुआ था, ठीक, पानीपत के मैदान में। तो अकबर उसमें जी, जी विजयी रहे थे। बैरम खान उनके साथी थे, जो कि रहीम दास जो आप कभी पढ़ते हैं उनके क्या हैं, पिताजी थे, ठीक। <coughs> सॉरी, तो अलाउद्दीन खिलजी को समझते ही आप लोग, जानते होंगे, मूवी देखी होगी पद्मावत। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है? तो जिम कार्बेट सभी को पता होगा, कौन सा? Jim Corbett national park, option इसका सही करेक्ट होगा। ठीक, ओके देखते हैं अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने बारह नंबर, बारह नंबर प्रश्न देखिए आप सभी लोग, आप लोग अभी आंसर देने का प्रयास करेंगे। बारहवां नंबर प्रश्न देखिए, स्क्रीन पर विजुअल हो पा रहा होगा कि किस वर्ष, क्या किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर की भारत में स्थापना की गई? तो भैया कब की गई थी, किस जो है तो कब की गई थी? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को। कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को भारत में जो है tiger reserve sorry project tiger की जो है स्थापना की गई थी। ऑप्शन इसका ये करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं तेरह नंबर प्रश्न, आगरा आने वाले पर्यटकों का मुख्य आकर्षण कौन सी इमारत है भाई, कौन सी है? तो यहाँ पर ताजमहल जो है, इसी के लिए बहुत सारे लोग विदेशों से आते हैं यहाँ पर ताजमहल भ्रमण के लिए। अंग्रेजी वाले भी देख लीजिए, यहाँ पर आपके सामने सभी जो है प्रश्न यहाँ पर दिखाई पड़ रहे होंगे। देखिए यहाँ पर अगला प्रश्न आपके सामने है चौथा, चौदह नंबर, ओजोन परत आकाश के किस क्षेत्र में पड़ता है? तो कहाँ पर पड़ता है? स्ट्रेटोस्फीयर में पड़ता है। कहाँ पर? स्ट्रेटोस्फीयर में पड़ता है। स्ट्रेटोस्फीयर को हिंदी में हम क्या कहते हैं? समताप मंडल के नाम से जानते हैं। तो A option is right answer, A option stratosphere. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखें, पूछा गया था आपसे बायोफ्यूल में एल्कोहल का कौन सा वास्तविक रूप मिलाया जाता है? तो भाई जो है किसमें, सोलहवां नंबर प्रश्न पूछ, सॉरी पंद्रहवां नंबर आपसे प्रश्न पूछा गया है, पंद्रहवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है? पंद्रहवां नंबर प्रश्न पूछा गया कि बायोफ्यूल में एल्कोहल का कौन सा वास्तविक रूप मिलाया जाता है? तो एथेनॉल तो मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल एकदम से कंफर्म है कि एथेनॉल मिलाया जाता है। अब एथेनॉल के साथ मीथेनॉल मिलाया जाता है या प्रोपेनॉल मिलाया जाता है, यह बात हमको कंफर्म नहीं है, ध्यान रखेंगे। अगर आपको कंफर्म है तो इसको बता दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा रिसर्च नहीं किया क्योंकि टाइम कम था मेरे पास। ओके, वैसे एथेनॉल जो है जो है कन्फर्म पाया जाता है। सोलहवां नंबर प्रश्न देखें आप सभी लोग, सोलहवां नंबर प्रश्न देखें आप सभी लोग, यह पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किसको जो है जो है अपर्दाहारी भी कहा जाता है। अपर्दाहारी भी मेरे प्यारे दोस्तों, या मुझे नहीं पता है किसे कहा था अपर्दाहारी, लेकिन आप लोग इसको देखेंगे, अगर आपको पता होगा तो चैट सेक्शन में बता दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि सर सोलहवें का यानी अपर्दाहारी जो है किसको, यानी शाकाहारी को कहा जाता है, आप घटक को या फिर मांसाहारी को कहा जाता है। मुझे शायद लगता है कि अपर्दाहारी जो होता है वह आप घटक को कहा जाना चाहिए, ठीक। वैसे देख लीजिएगा आप, मुझे कन्फर्म नहीं है तो इस पर एक प्रकार से डाउट्स है मुझे, ठीक, तो पहले बता दे रहा हूँ। अगला देखते हैं सत्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था विश्व पर्यटन दिवस, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यटन दिवस आपका कब मनाया जाता है? सत्ताईस सितंबर को मनाया जाता है। उन्नीस सौ अस्सी से प्रारंभ हुआ था यह दिवस मनाना, यानी विश्व पर्यटन दिवस का जो आरंभ हुआ था कब? तो सत्ताईस सितंबर से हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी से, ठीक, सॉरी उन्नीस सौ तिहत्तर बोल दिया, उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी से। ओके, आगे देखते हैं अगला प्रश्न है अट्ठारह नंबर प्रश्न देखें, अट्ठारह नंबर प्रश्न है केवलादेव राष्ट्रीय पार्क किस शहर में स्थित है? केवलादेव राष्ट्रीय पार्क किस शहर में स्थित है भाई? दिल्ली में, आजमगढ़ में, धर्मशाला में या फिर जो है भरतपुर में? कहाँ पर है? तो कहाँ पर है मेरे प्यारे दोस्तों अठारह नंबर का, तो भरतपुर में है। कहाँ पर है? भरतपुर में। ओके, ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा, भरतपुर में केवलादेव राष्ट्रीय पार्क स्थित है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है पारिस्थितिकी, क्या दिया गया था? पारिस्थितिकी में जो है अंतर संयोजित श्रृंखला की बड़ी संख्या आपस में बनाती है। पारिस्थितिकी में अंतर संयोजित श्रृंखला की बड़ी संख्या आपस में बनाती हैं, नाइट्रोजन चक्र बनाती हैं, भोजन श्रृंखला बनाती हैं, भोजन जाल बनाती हैं या फिर कार्बन चक्र बनाती हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों क्या बनाती हैं? भोजन श्रृंखला बनाने का प्रयास करती हैं। उन्नीस का क्या करेक्ट आंसर होगा? उन्नीस का बी ऑप्शन करेक्ट होगा, भोजन श्रृंखला बनाती हैं, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। आगे देखते हैं मेरे भाई, अगला प्रश्न है आपके सामने, बीसवां नंबर प्रश्न देखने का प्रयास करें। बीसवां नंबर प्रश्न आपके सामने है, विश्व में जैव विविधता की संख्या क्या होती है? विश्व में जैव विविधता की संख्या क्या होती है? विश्व में जैव विविधता संख्या कितनी है, मतलब कि कितने हॉट स्पॉट हैं, यानी कितने जो है रक्तप्त स्थल हैं जहाँ पर जो है जैव विविधता है, मतलब कि जहाँ के लोग एक प्रकार से क्या है, जहाँ पर जनजाति मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या है, जो है जैव विविधता। जैव विविधता मतलब कि जीवों की अधिकता, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु या वनस्पतियाँ जब इकट्ठा किसी एक स्थान पर मिलती हैं, किसी दूर दराज क्षेत्रों में कहीं पर भी मिलती हैं, तो उसको हम विविधता वाला क्षेत्र कहते हैं। ठीक, तो अड़तीस ऐसे हैं, यानी सॉरी छत्तीस ऐसे देश है, मतलब कि छत्तीस ऐसे स्थान है जहाँ पर जैव विविधता एक प्रकार से जैव विविधता का हॉट स्पॉट है। हॉट स्पॉट उसी को आया था जहाँ पर खूब मात्रा में जीव जंतु निवास करते हों। आगे समझते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा हिल स्टेशन केरल में स्थित है? तो भैया मुन्नार जो के स्टेशन है वह स्थित है कहाँ पर? केरल में। मुन्नार जो है, मुन्नार मन्नार या मुन्नार जो है वह केरल में स्थित है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर विजिबल हो पा रहा है। सभी लोग फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। जितने भी लोग देख रहे हैं दस दस लोगों को आप लोग शेयर करेंगे और वीडियो को लाइक करके नहीं जाना है मेरे प्यारे दोस्तों। बहुत मेहनत लगती है एक एक प्रश्न को ढूंढने में। ऐसे क्या पता है कि आपको ये कहीं पर मिल जाएगा, इधर उधर नहीं मिलता मेरे प्यारे दोस्तों, ढूंढना पड़ता है एक एक मुद्दे को। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न आपके सामने है कि भारत में क्या है मेरे प्यारे दोस्तों कि भारत में सबसे प्राचीनतम विश्व विरासत स्थल कौन सा है? भारत में सबसे प्राचीनतम विश्व विरासत स्थल कौन सा है? अजंता की गुफाएं। कौन सी हैं? अजंता की गुफाएं जो हैं सबसे प्राचीन। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। चलिए अजंता की गुफाएं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से क्रम में से थ्री आर, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा थ्री आर का सिद्धांत है? थ्री आर यानी the three R principle in is in which of the following order. तो यहाँ पर दिया है कि किस मतलब कि एक प्रकार से किस क्रम में जो है दिए गए हैं। यहाँ पर दिया गया ए ऑप्शन घटना, पुनः प्रयोग और पुनः चक्र, बी दिया है पुनः प्रयोग, घटना और पुनः चक्र, और सी दिया है पुनः चक्र, पुनः प्रयोग, घटना, और डी दिया उपरोक्त में से कोई नहीं। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे दोस्तों, पहले ध्यान रखेंगे इसमें क्या होता है, जो है पहले कम उपयोग होगा। आप मतलब पहले यहाँ पर कम उपयोग होना चाहिए, जो कि तीनों ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, इसलिए आपका ऑप्शन क्या होगा? डी ऑप्शन, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं। ध्यान रखेंगे इसका करेक्ट आंसर होता है कम उपयोग पहले में दिया होना चाहिए, यानी जैसे यहाँ पर पुनः प्रयोग है तो यहाँ पर कम उपयोग दिया होना चाहिए, उसके बाद में पुनः चक्रण दिया होना चाहिए दूसरे नंबर पर, और तीसरे नंबर पर पुनः उपयोग दिया होना चाहिए। ठीक, तब यह थ्री आर का जो है सिद्धांत करेक्ट होता। आगे समझते हैं, अगला है आपके सामने निम्नलिखित में से कौन सा एरोसोल का तरल अवस्था है? एरोसोल की तरल अवस्था कौन सी है इसमें से? एरोसोल की तरल अवस्था क्या है? धूल वगैरह जो होते हैं यही होते हैं एरोसोल। ठीक, ध्यान रखेंगे धूल वगैरह जो होते हैं वही होते हैं। वैसे एरोसोल का क्या पूछ रहा है आपसे? तरल अवस्था पूछ रहा है ना। एरोसोल की अगर तरल अवस्था की यानी कि जो लिक्विड अवस्था होती है, तो लिक्विड अवस्था के बारे में आपसे पूछ रहा है। एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट, कहाँ गया प्रश्न आपका? इक्कीस नंबर कौन सा प्रश्न था आपका? इक्कीस नंबर कौन सा था? हाँ, चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, तरल अवस्था में कौन सा होगा? स्मोक होगा, धुंध होगा, या धूल होगी, या फिर धुआं होगा? क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों? तो क्या होगा जो भी आपकी तरल अवस्था में हो, वैसे तो धूल का कण होता है आपका, स्मोक भी वही होता है, और धुंध भी होता है, धुआं भी होता है, लेकिन इसमें से अगर बात की जाए धुआं, चूँकि तरल अवस्था में कौन सा होगा यार इसमें से स्मोक, वैसे धूल के जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं उन्हीं को हम एरोसोल के नाम से जानते हैं, तो धूल ही लगाइएगा, ओके, ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, जो भी आपका हो एक बार फिर से देख लीजिएगा आप लोग, ठीक, इसमें डाउट्स है मुझे क्योंकि तरल अवस्था पूछ रहा है। आगे देखते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था पच्चीस नंबर, विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण किस दिन मनाया जाता है? तो भैया पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण क्या विश्व पर्यावरण दिवस आपका पाँच जून को मनाया जाता है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी की स्थापना कब हुई? केंद्रीय प्रदूषण, अगर आप जो है वहीं पर देख लेते, अगर आपने पूरा पेपर पहले पढ़ लिया होता आप अगर, तो यहाँ पर सीपीसीबी का फुल फॉर्म जो पूछा गया था पहले आप कर लेते। सीपीसीबी का फुल फॉर्म क्या होगा? सॉरी, सीपीसीबी का फुल फॉर्म तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड होगा, यानी कि central pollution control board, okay. अभी ये इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना आपकी हुई थी मेरे भाई, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना आपकी कब हुई थी? कौन सा प्रश्न है आपका? छब्बीस नंबर प्रश्न का बताएं आप सभी लोग, छब्बीस नंबर का बताएं, इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना आपकी हुई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक प्रदूषक है? कौन द्वितीयक प्रदूषक है मेरे प्यारे दोस्तों? द्वितीयक प्रदूषक कौन है इनमें से बताने का प्रयास करें। तो जो है पेराक्साइड, मतलब कि एक प्रकार से पेराक्साइड स्ट्राइल नाइट्रेट जो होता है, यानी पी ए एन के नाम से जो जाना जाता है, पी ए एन, ऑप्शन इसका भी करेक्ट है, यही होता है द्वितीयक प्रदूषक। ओके, आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है स्क्रीन पर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न पूछा गया था, प्रकाश रासायनिक धुंध किस जो है प्रदूषण से जो है संबंधित है? प्रकाश रासायनिक धुंध किस प्रदूषण से संबंधित है? तो भाई किससे संबंधित है? तो वायु प्रदूषण से संबंधित होगा प्रकाश रासायनिक धुंध, किससे? वायु प्रदूषण से, ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। आगे देखते हैं उनतीस नंबर प्रश्न देखें, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु प्रोग्राम भारत में कब प्रारंभ हुआ? राष्ट्रीय स्वच्छ वायु प्रोग्राम भारत में कब प्रारंभ हुआ था? तो भारत में कब प्रारंभ हुआ राष्ट्रीय स्वच्छ वायु प्रोग्राम? उनतीस नंबर का बताने का प्रयास करें आप सभी लोग, दस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को, दस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को, दो हज़ार उन्नीस इसमें कब दिया? जनवरी दो हज़ार उन्नीस, ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। आगे देखते हैं तीस नंबर प्रश्न देखें, सारनाथ किस शहर में स्थित है? सारनाथ किस शहर में स्थित है भाई? तो सारनाथ आपका किस शहर में स्थित है? सारनाथ सभी को पता होगा, सारनाथ कहाँ पर स्थित है? सारनाथ कौन सा? तीसवें का करेक्ट आंसर क्या होगा? तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? डी ऑप्शन, वाराणसी में स्थित है क्या सारनाथ। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, कौन सा एक वायु प्रदूषक नहीं है? कौन सा एक वायु प्रदूषक नहीं? Smoke, sulphur dioxide, nitrogen gas या कार्बन डाइऑक्साइड। तो नाइट्रोजन गैस जो होती है, option C is right answer इसका, इकतीस का सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नाइट्रोजन गैस जो होती है यह वायु प्रदूषक नहीं, चूँकि अठहत्तर परसेंट वायु में यही गैस पाई जाती है। अगर प्रदूषक होती तो एक प्रकार से वायुमंडल में बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता। बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए, अंग्रेजी में भी लिखा हुआ इसको भी देख लीजिएगा आप लोग। पौधे का कौन सा भाग जल उत्सर्जन करता है? पौधे का कौन सा भाग जल उत्सर्जन करता है मेरे पास दोस्तों? तो कौन सा करता है? स्टोमेटा जो होता है वही करता है। कौन सा करता है? स्टोमेटा, यानी बत्तीस का ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, बत्तीस का ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके, स्टोमेटा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से यानी निम्न में से कौन सा क्रिकेट क्रिकेट का खिलाड़ी है? भाई इसको कौन नहीं जानता क्रिकेट खिलाड़ी? महेंद्र सिंह धोनी।
सभी को पता होगा। आगे बढ़ते हैं। चौंतीस नंबर पर दिया गया था, भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी, कौन नहीं जानता। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? वन्य जीव सप्ताह जो होता है आपका दो अक्टूबर से आठ अक्टूबर को मनाया जाता है, लेकिन यहाँ पर दो अक्टूबर आठ अक्टूबर दिया नहीं तो एक अक्टूबर से सात अक्टूबर तक यही करेक्ट होगा आपका ऑप्शन, इसका ही करेक्ट होगा। अगला है, हवा में अधिकतम मात्रा में गैस पाई जाती है। हवा में अधिकतम मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों नाइट्रोजन पाई जाती है, कितने परसेंट? Seventy eight percent. Oxygen कितने परसेंट पाई जाती है? इक्कीस percent. Carbon dioxide zero point zero five percent इसके आसपास पाई जाती है, ठीक, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न सैंतीस नंबर प्रश्न देखें। सैंतीस नंबर, उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? तो भाई उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? लखनऊ। व्यापारिक राजधानी कौन सी है? कानपुर है। ओके, ध्यान रखें, औद्योगिक राजधानी कानपुर है, ठीक। और भारत की राजधानी कौन सी? नई दिल्ली। और औद्योगिक राजधानी कौन सी है मेरे प्यारे दोस्तों? तो औद्योगिक राजधानी आपकी अहमदाबाद हो सकती है, पड़ जाए। और इसके बाद में बात की जाए तो एक प्रकार से आगे बढ़ते हैं हम, नई दिल्ली राजधानी भारत की, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? कानपुर को। ओके, लेकिन भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखते हैं, निम्न निम्नलिखित में से कौन सी वैक्सीन कोविड नाइन्टीन से संबंधित नहीं है? तो भैया कोवैक्सीन कहाँ की है? कोवैक्सीन आपकी या इंडिया की, इंडिया के द्वारा बनाई गई है, या भी कोविड जो है एक प्रकार से कोरोना वायरस के लिए लगती है। कोविशील्ड जो है या भी अमेरिका ने बनाया है, या भी कोरोना से संबंधित है। रेबीज वैक्सीन जो होता है कुत्ते के काटने पर लगाया जाता है, तो यह कोविड से संबंधित नहीं है। और ध्यान रखें कोविड नाइन्टीन से संबंध नहीं रखती है रेबीज वैक्सीन, कुत्ते के काटने पर रेबीज लगाई जाती है, रेबीज़ नामक रोग हो जाता है तो उसके लिए वैक्सीन लगाई जाती है। और ये स्पुतनिक जो वैक्सीन है मेरे प्यारे दोस्तों, यह जो है रूस ने बनाया है, यह भी कोरोना से संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? इसका करेक्ट आंसर होगा C option rabies vaccine. Okay, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है उनतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे। भारत में क्या भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के नाम से पुकारा जाता है? कौन नहीं जानता? मध्य प्रदेश, सभी को पता होगा, मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है चालीस नंबर देखें, ओजोन परत पाई जाती है कहाँ पर? स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। दो बार ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था। आगे बढ़ते स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल। इकतालीस नंबर प्रश्न देखें, इकतालीस नंबर प्रश्न देखें, फटाफट से इकतालीस नंबर, सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे। पूछा जा रहा है आपसे मेरे प्यारे दोस्तों, अभी आपने देखा होगा नीरज सॉरी नीरज चोपड़ा जी ने क्या जीता? गोल्ड मेडल जीता है, गोल्ड स्वर्ण पदक जीता है। किस टोक्यो मतलब कहाँ पर जीता है? टोक्यो ओलंपिक में जीता, नाम सुना होगा। तो वही आपसे पूछा गया था कि दो हज़ार इक्कीस में होने वाले ओलंपिक खेलों की मेज़बानी कौन कर रहा है? मेज़बानी मतलब होता है किसके या मतलब कहाँ पर हो रहा है, ठीक। और मतलब कि एक प्रकार से मेज़बान मतलब होता है जो कि जिसके यहाँ पर हो रहा है उसको मेज़बान टीम कहा जाता है, लेकिन जो टीम जाती है वहाँ पर खेलने के लिए उसको क्या कहा जाता है? तो मेहमान टीम कहा जाता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। तो मेज़बानी कौन कर रहा था? टोक्यो शहर में जो है यह हो रहा था ओलंपिक, और टोक्यो क्या है? जापान में स्थित है। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं बयालीस नंबर प्रश्न देखें। बयालीस नंबर प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, उत्तर प्रदेश का गवर्नर कौन है? उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? इसका गवर्नर यहाँ पर लिख दिया गया, लेकिन चूंकि महिला है आनंदीबेन पटेल जो है उत्तर प्रदेश की गवर्नर है, ध्यान रखेंगे। और आनंदीबेन पटेल जो है राज्यपाल, जो राज्यपाल होते हैं हिंदी में जिसको राज्यपाल आप कहते हैं उसी को गवर्नर कहते हैं। अब ये मत सोचिएगा जो गवर्नर की दस्तखत होते हैं वह तो फिर इनके क्यों नहीं होते, आनंदीबेन पटेल के क्यों नहीं होते? क्योंकि आनंदीबेन पटेल जो है उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं। इसी प्रकार से हर एक राज्य की गवर्नर होती हैं, हो सकता है दो राज्यों के एक ही गवर्नर भी हो सकते हैं, ठीक, ध्यान रखेंगे। वो जो गवर्नर होते हैं आपके जो नोट वाले गवर्नर होते हैं वह आरबीआई के गवर्नर होते हैं, ध्यान रखेंगे इस बात को, ओके। तो आनंदीबेन पटेल जो है उत्तर प्रदेश की गवर्नर है। तिरालीस तैंतालीस नंबर प्रश्न देखें जो है सीएनजी का पूरा नाम क्या है? सीएनजी का पूरा नाम क्या है? जो है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, क्या कंप्रेस्ड नेचुरल गैस इसका पूरा नाम है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, ऊर्जा का पुनः अवतरित स्रोत क्या होता है? ऊर्जा का पुनः अवतरित स्रोत कौन सा होता है मेरे प्यारे दोस्तों? ऑप्शन बताएं। चौवालीस नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन, यानी पौधे जो होते हैं या ऊर्जा का पुनः अवतरित स्रोत होते हैं। आगे बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर प्रश्न, भारत ने किस देश के जो है बहुआयामी लड़ाकू विमान राफेल खरीदे? भारत ने किस देश से जो है बहुआयामी लड़ाकू विमान राफेल खरीदे हैं? राफेल कहाँ से खरीदा था भैया? फ्रांस से खरीदा था। कितने राफेल आए थे? 2016 में डील हुई थी, दो हज़ार सोलह में समझौता हुआ था मोदी जी के बीच में, किसके और राफेल जो है प्रधानमंत्री जो है फ्रांस के बीच में और हमारे प्रधानमंत्री के बीच में समझौता हुआ था 2016 में छत्तीस राफेल विमानों का, कि छत्तीस राफेल विमान भारत को दिया जाए, ठीक, खरीदा था, तो वही आपसे पूछ रहा था। छियालीस नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पर दिया है, पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है भाई? तो पारादीप बंदरगाह जो है आपका छियालीस नंबर का करेक्ट आंसर होगा आपका सी ऑप्शन, यानी उड़ीसा में है, ठीक है। पारादीप बंदरगाह उड़ीसा में है, जगत सिंहपुर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है सैंतालीस नंबर प्रश्न देखें, निम्नलिखित में से कौन जैव अपघटित अवशिष्ट है? कौन सा जैव अपघटित अवशिष्ट है? सैंतालीस नंबर ऑप्शन है प्लास्टिक जो होता है यह क्या है? जैव अपघटित अवशिष्ट होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है जो है अड़तालीस नंबर, निम्न में से किसमें ध्वनि तीव्र होती है? निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि तीव्र होती है? तो ठोस में सबसे ज़्यादा ध्वनि की मात्रा तीव्र होती है, ध्वनि अधिक मात्रा में संचरण करती है। और पूछा जाए कि ठोसों में सबसे अधिक मात्रा में कहाँ पर संचरण होती है? तो कांच में, ओके। आगे बढ़ते हैं, उनचास नंबर प्रश्न, भारत में बहने वाली बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो भैया गंगा नदी पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर बहती है, ठीक, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की लंबाई है गंगा नदी की। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर विजिबल हो पा रहा होगा। पचास नंबर, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है भाई? इक्कीस जून को मनाया जाता है। कब? इक्कीस जून को। ऑप्शन इसका डी करेक्ट है, इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, शाकाहारी जाने जाते हैं, शाकाहारी जाने जाते हैं, प्रथम क्रम के ग्राही होते हैं शाकाहारी, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न बावन नंबर प्रश्न देखिए, पारिस्थितिकी में ऊर्जा का प्रवाह होता है तो चारों तरफ होता है, कहाँ पर होता है भाई मेरे प्यारे दोस्तों? तो चारों तरफ होता है जो है पारिस्थितिकी में चारों तरफ, ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा। पारिस्थितिकी में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है चारों तरफ होता है। तिरपन नंबर प्रश्न देखेंगे, हिंदी से पूछ लिया गया, देखें यहाँ general awareness से प्रश्न आ गया। गुण संधि का उदाहरण क्या है? गुण संधि का उदाहरण क्या है इनमें से मेरे प्यारे दोस्तों? गुण संधि का उदाहरण क्या है? तिरपन नंबर प्रश्न बताएं, तिरपन नंबर डी ऑप्शन का करेक्ट होगा, रविंद्र जो है, रवि धनेंद्र यानी कि गुण संधि का उदाहरण है, रविंद्र जो है गुण संधि का उदाहरण है।
आगे बढ़ते हैं, चौवन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, उदय शब्द का विच्छेद क्या होगा? उदय शब्द का संधि विच्छेद क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? चौवन नंबर प्रश्न देखें तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, उत धन अय। उत धन अय बराबर क्या होता है? उदय। आगे बढ़ते हैं, पचपन नंबर प्रश्न देखें, तालाब पारिस्थितिकी में ऊर्जा का पिरामिड हमेशा कैसा होता है? तो हमेशा कैसा होता है मेरे प्यारे दोस्तों? रैखिक होता है, यानी सीधा होता है। ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। वैसे सीधा होता है लेकिन अब यहाँ पर रैखिक दिया तो रैखिक भी मतलब रेखा भी सीधी होती है। छप्पन नंबर प्रश्न देखें, निम्न में से कौन सा SO2 प्रदूषक का जो है अच्छा संकेतक है? निम्न में से कौन सा SO2 प्रदूषक का अच्छा संकेतक है मेरे प्यारे दोस्तों? छप्पन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? D option, D option. काई जो होता है, काई जो होता है मेरे प्यारे दोस्तों, क्या काई जो होता है आपका, काई जो होता है आपका, काई जो होता है मेरे भाई, वह क्या है? SO2 प्रदूषण का अच्छा संकेतक होता है। आगे बढ़ते हैं, सत्तावन नंबर प्रश्न पूछा गया था, सत्तावन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन सा सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? तो भैया सूर्य का पर्यायवाची कौन सा नहीं? शशांक जो है यही सूर्य का पर्यायवाची नहीं, जबकि मार्तंड, रवि और सविता यानी कि विश्वान साबित दुर्ता नेत्र पारा सूर्य भद्रम तन्नासु, ये सविता यानी सूर्य भगवान के लिए रवि तो आप समझते ही हैं। मार्तंड उदंत मार्तंड मंदिर आपने देखा होगा, उदंत मार्तंड मंदिर जो है सूर्य भगवान का मंदिर है, तो यही तो शशांक जो है किसका? चंद्रमा का है। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, जो है अट्ठावन नंबर प्रश्न, कोई केदार का पर्यायवाची शब्द, केदार किसको कहा जाता है? केदार का पर्यायवाची शब्द है ब्रह्मा, विष्णु, महेश या इंद्र। केदार किसे कहा जाता है? तो केदार मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन का सी यानी महेश को केदार, केदारनाथ आप देखते होंगे तो भगवान शंकर को महेश, केदार इन सभी नामों से पुकारा जाता है। भोले बाबा, भोलेनाथ, ठीक। यहाँ पर ब्रह्मा जी को किस नाम से जाना जाता है? ब्रह्मा का प्रजापति नाम होता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। जनार्दन किसे कहा जाता है? विष्णु भगवान को कहा जाता है, और इंद्र को पुरंदर कहा जाता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है तिर, तिर, तिरसठ तिरसठ नंबर प्रश्न है, पाँच जून मनाया जाता है, पाँच जून को क्या मनाया जाता है? तो पाँच जून को मेरे भाई क्या मनाया जाता है? पाँच जून को तिरसठ नंबर प्रश्न देखिए, पाँच जून को मनाया जाता है आपका जो है विश्व पर्यावरण दिवस, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। क्या छूट गया, क्या बासठ हो गया, अट्ठावन उनसठ साठ साठ छूट गया, इकसठ छूट गया भाई, उसका पेपर वो सेंड नहीं किया था किसी ने, ठीक है। चलिए तो तिरसठ नंबर हो गया आपका। चौंसठ नंबर देखें, ध्वनि प्रदूषण इकाई, ध्वनि जो है ध्वनि प्रदूषण की इकाई कौन सी है? डेसीबल। क्या होती है मेरे प्यारे दोस्तों? डेसीबल जो होती है ध्वनि प्रदूषण की इकाई होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, यथाशक्ति में कौन सा समास है? यथाशक्ति पैंसठ नंबर, यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो अव्ययी भाव समास है। इसमें क्या है? अव्ययी भाव समास है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। छाछठ नंबर पर देखें आप सभी लोग, इनमें से क्या दिया है, इनमें से कौन सा द्विगु समास का उदाहरण है? इनमें से कौन सा द्विगु समास का उदाहरण है मेरे प्यारे दोस्तों? द्विगु समास का सीधा सा उदाहरण कौन सा है? सिक्सटी सिक्स का होगा सी ऑप्शन, चौराहा जो होता है इसमें जब गिनती संख्या की बात आई तो उसी को द्विगु समास कहा जाता है, ठीक। तो चौराहा यानी चार राहों का समूह। अगला है, वाहन के से निकलने वाले धुएं में से जहरीली गैस कौन सी निकलती है? कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है। क्या? कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सीओ गैस जो होती है वह निकलती है मोटर वाहनों से।
आगे बढ़ते हैं, छाछठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? जीवाश्म कौन सा नहीं मेरे प्यारे दोस्तों? चलिए 68 नंबर का बताएं, 68 का क्या होगा? डी ऑप्शन जो होगा, यानी जो पेट्रोलियम सॉरी यूरेनियम जो है यही जो है जीवाश्म नहीं है। आगे बढ़ते मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न आपके सामने है, विधायिका में कौन सी संधि होती है? विधायिका में कौन सी संधि होती है? 69 नंबर, विधायिका में कौन सी संधि है? अयादि संधि है। ओके, आगे बढ़ते, रजनी शब्द का पर्यायवाची क्या है? रजनी शब्द का पर्यायवाची क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? रजनी माने क्या होता है? रात होता है। रजनी माने क्या होता है? रात्रि होता है। रात्रि का पर्यायवाची निशा, यामिनी, रात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इकहत्तर नंबर प्रश्न, रेड डाटा किताब में डाटा होता है तो सभी जो है जो विलुप्त प्राय प्राणी होते हैं, यानी कि जो जनजाति या फिर जो भी जो है जंतु या जीव जंतु या जो वनस्पति नष्ट होने को होती है उसको रेड डाटा बुक में हम समाहित करते हैं, यानी विलुप्त होने वाली जातियों को, ठीक। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा। ओके, ध्यान रखेंगे। तो इकहत्तर का रेड डाटा किताब में डाटा है किसका? सभी जो है जंतु सॉरी सभी सॉरी विलुप्त होती जातियों का। बहत्तर नंबर प्रश्न देखें, अंग्रेजी में भी उधर लिखा हुआ है उसको भी देख लीजिएगा, ठीक। यहाँ पर देखें बहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक स्वास्थाने के अंतर्गत नहीं आता है? जैविक स्वास्थाने के अंतर्गत कौन सा नहीं आता है? बहत्तर नंबर प्रश्न देखिए आप सभी लोग, सेवेंटी टू नंबर प्रश्न देखने का प्रयास करें, बताएं इसका क्या करेक्ट आंसर होगा। Seventy two number, seventy two number correct answer इसका क्या होगा? चिड़ियाघर। चिड़ियाघर जो है एक प्रकार से जैविक स्वास्थाने में के अंतर्गत नहीं आता, चिड़ियाघर मनुष्य के द्वारा बनाया जाता है, ठीक। जबकि राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य और जीव मंडल जो निकाय होते हैं, निश्चय होते हैं, या स्वतः ही कहीं ना कहीं पे पाए जाते हैं आपके, और उसमें जो है मनुष्य के द्वारा कुछ हस्तक्षेप किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, उपवनम। उपवनम का विग्रह क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों? उपवनम का विग्रह क्या होगा? तिहत्तर नंबर का बताने का प्रयास करें तो भाई इसका जो है समास विग्रह वगैरह आप पढ़िएगा कहीं पर, इसके इसके बारे में मुझे नहीं जानकारी है, और समास के बारे में जब पढ़ लूँगा उसके बाद मैं आपको बता दूंगा क्या कैसे विग्रह करते हैं, ठीक। आगे बढ़ते चौहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, परीक्षा शब्द जो है निम्न वर्गों में से किस वर्ग में आता है? परीक्षा शब्द जो है निम्न वर्गों में से किस वर्गों में आता है? चौहत्तर नंबर देखिए, चौहत्तर का करेक्ट आंसर होगा आपका ए ऑप्शन तत्सम। तो परीक्षा जो शब्द है वह तत्सम शब्द होता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। तत्सम शब्द वह शब्द होता है, तत् माने होता है उसी के और सम मतलब होता है समान, तो उसी के समान शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, पचहत्तर नंबर प्रश्न, हॉट स्पॉट के उच्च क्षेत्र हैं। हॉट स्पॉट के उच्च क्षेत्र कौन से होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? तो हॉट स्पॉट के यानी सेवेंटी फाइव नंबर करेक्ट आंसर क्या होगा? सेवेंटी फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा? जो है जो हॉट स्पॉट के उच्च क्षेत्र होते हैं उसमें मेरे प्यारे दोस्तों जो है विविधता जो चीज़ें होती हैं उसी को हम कहते हैं, सॉरी विविधता भी रख सकते हैं इसमें, विविधता तो ठीक ठाक मात्रा में है क्योंकि विविधता वाले क्षेत्रों को हॉट स्पॉट ही हम कहते हैं, ठीक, ध्यान रखिए हॉट स्पॉट विविधता। आगे देखते हैं क्षेत्र नंबर, विविधता ही होगा, गंभीर संकटापन्न नहीं होगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से भारत के कौन से जैव विविधता के हॉट स्पॉट क्षेत्र हैं? तो भाई जैव विविधता के हॉट स्पॉट क्षेत्र कौन से है? तो सेवेंटी सिक्स नंबर का एक करेक्ट आंसर होगा सुंदरबन का डेल्टा। ओके, आगे देखते हैं वैसे पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट और पूर्वोत्तर भारत और जो है जम्मू जो है जो अपना पर्वतीय इलाका है पूरा, यह भी हॉट स्पॉट की श्रेणी में जो है कहीं ना कहीं पे रखे जाते हैं। लेकिन बशर्ते अगर बात की इन सब में तो आपका मैग्रो नामक वनस्पतियाँ जहाँ पर पाई जाती हैं और सुंदरबन का डेल्टा आप देखेंगे वहाँ पर जो है सारी मात्रा में हॉट स्पॉट क्षेत्र। आगे बढ़ते मेरे प्यारे दोस्तों, अचरज का तत्सम शब्द क्या है? अचरज का तत्सम शब्द क्या होता है? आचरज क्या होता है? आचरज होता है। आचरज का शब्द क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों? अचरज का तत्सम है अचरज, सॉरी अचरज सतहत्तर नंबर है ना। अचरज का क्या होगा? आश्चर्य होगा। अचरज यानी अचरज पड़ेगा, आश्चर्यचकित हो जाता है, ठीक है, ऑप्शन इसका सही करेक्ट है। आगे देखते हैं, यहाँ पर दिए मुनम दिया गया है। दिए मुनम में समास कौन सा है? दिए मुनम में समास कौन सा? द्विमुनम, द्विमुनम सेवेंटी एट, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? द्विगु समास है, मतलब गिनती के बारे में बात कर रहा हूँ। आगे देखते हैं सेवेंटी नाइन नंबर प्रश्न, जैव गैस में मुख्यतः पाया जाता है। जैव गैस में मुख्यतः कौन सी पाई जाती है भाई? सेवेंटी नाइन में देखिए जैव गैस में तो जो मीथेन होती है वह जैव गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है, methane C S four. Okay, eighty number प्रश्न देखिए, अस्सी नंबर, अम्ल वर्षा का मुख्य स्रोत है। अम्ल वर्षा का मुख्य स्रोत कौन सा होता है मेरे प्यारे दोस्तों? सल्फर डाइऑक्साइड क्या होता है? सॉरी क्या होता है? एट्टी नंबर प्रश्न है, एट्टी नंबर जी सल्फर डाइऑक्साइड ही होता है, ठीक है, एस ओ टू। ओके, आगे देखते हैं अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों आपके सामने इक्यासी नंबर आ चुका है। अच्छी का तद्भव होगा। अच्छी का तद्भव क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों? अक्षी। अक्षी का जो है तद्भव क्या होता है? तो ध्यान रखेंगे, इसका मतलब आँख होता है। अच्छी जो वहाँ का तत्सम का जो छा होता है, यानी संस्कृत का छा हिंदी में क्या बन जाता है करके खा बन जाता है, ध्यान रखेंगे। तो आँख जो होता है अच्छी का तद्भव रूप है। ऑप्शन इसका क्या होगा? डी करेक्ट होगा। ओके, तो डी करेक्ट होगा, करेक्ट होगा ना डी, चलिए डी करेक्ट होगा। आगे देखिए 82 नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द छांट करके बताइए, तत्सम शब्द इनमें से कौन सा है, यानी संस्कृत वाला शब्द। तो घोटक माने क्या होता है? घोटक माने क्या होता है? घोड़ा। तो ये घोटक जो है मेरे प्यारे दोस्तों यही आपका क्या है मेरे प्यारे, सॉरी अश्व माने घोड़ा होता है, घोटक माने क्या होता है? घोटक, घोटक माने क्या होता है? चलिए बताने का प्रयास करा, अभी ध्यान नहीं आ रहा। घोटक मेरे प्यारे दोस्तों क्या है? तत्सम शब्दावली है। ओके, आगे देखते हैं तिरासी नंबर प्रश्न, ग्रीन हाउस क्या दिया है? ग्रीन हाउस प्रभाव संबंधित है, किससे संबंधित है मेरे प्यारे दोस्तों? ग्रीन हाउस प्रभाव, ग्रीन हाउस गैसेस जो होती है किससे संबंधित है? तो ग्रीन हाउस गैस मेरे प्यारे दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसके मात्रा के कारण से क्या होता है, इसके बढ़ने से वातावरण में तापमान बढ़ जाता है, जिसके कारण से क्या होता है, जब वैश्विक तापमान बढ़ता है जिसके कारण से ग्रीन हाउस जो है प्रभाव से संबंधित है। वैसे गैसें तो सभी संबंधित हैं, लेकिन मुख्य मात्रा में बात की जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड है। आप देखेंगे जो है अगला प्रश्न आपके सामने चौरासी नंबर, ताजमहल का पीलापन प्रभाव है किसका? तो अम्लीय वर्षा का। ओके, अम्लीय वर्षा का ताजमहल के कारण पीलापन जो हो रहा पत्थर, वो किसके कारण से है? तो मेरे प्यारे दोस्तों जो है अम्लीय वर्षा से है।
आगे बढ़ते हैं पचासी नंबर प्रश्न, अभूतपूर्व में समास है। अभूतपूर्व में कैसा समास है मेरे भाई? अभूतपूर्व में कैसा समास है? एट्टी फाइव नंबर बताएं। ये अव्ययी भाव समास है अभूतपूर्व में। अगला प्रश्न छियासी नंबर प्रश्न देखने का प्रयास करें आप सभी लोग। छियासी नंबर, पदच्युत का विग्रह क्या होगा? पदच्युत का विग्रह क्या होगा? छियासी नंबर देखें, पदच्युत का विग्रह क्या होगा? भाई विग्रह ये मैंने पढ़ा नहीं है कभी, तो कैसे बता दूं आपको, तो ये आप देख लीजिएगा, ठीक है, कहीं पर। आगे बाकी आप सारे के सारे प्रश्न, कुछ प्रश्न अभी भी एक आध दो बटे बचेंगे आपके। प्रकाश रासायनिक धुंध का मुख्य कारक है। प्रकाश रासायनिक धुंध का मुख्य कारक कौन सा है? सतासी नंबर बताने का प्रयास करें। सतासी नंबर डी ऑप्शन करेक्ट होगा। तो प्रकाश रासायनिक धुंध का कारक कौन से होते हैं? ये सभी हैं। ओके, ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं अट्ठासी नंबर प्रश्न देखिए, ओजोन परत में छिद्र जो है की अधिकता किस जो है देश के ऊपर हो चुकी है, किस महाद्वीप के ऊपर देखी जाती है? तो भैया ये अंटार्कटिका के ऊपर जो है जो है छिद्र दिखाई पड़ता है हमको बड़े मात्रा में, ठीक है। अंटार्कटिका में कोई रहता नहीं, बर्फ़ वहाँ पर है। अंटार्कटिका में पूरा का पूरा बर्फ़ है, एक महाद्वीप है अंटार्कटिका। आगे देखते हैं, बहुब्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है? बहुब्रीहि समास का उदाहरण इनमें से कौन सा है बताएं। एट्टी नाइन नंबर प्रश्न, एट्टी नाइन, एट्टी नाइन बहुब्रीहि समास, बी ऑप्शन नीलकंठ जो है या बहुब्रीहि, नील है कंठ जिसके अर्थात भगवान श्री जो है मतलब कि भोले बाबा यानी कि शंकर भगवान। ओके, आगे देखते हैं जो है नब्बे नंबर प्रश्न, अंग्रेजी में भी देखने का प्रयास करें आप सभी लोग। नब्बे नंबर प्रश्न अंग्रेजी में लिखा हुआ इधर देख लीजिएगा। ओके, लिखा धर्मा च अर्था च कामा च का समस्त पद क्या होगा? धर्मार्थ कामा क्या होगा? धर्मार्थ कामा होगा। ओके, धर्मार्थ कामा, ओके, ऑप्शन इसका एक करेक्ट होगा, देख लीजिएगा। वैसे नब्बे नंबर प्रश्न, सॉरी ये नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर मात्रा देखिए, एक मात्रा है फर्जी लिखी है। यहाँ पर क्या होगा? धर्मार्थ कामा, ये बोल सकते हैं आप, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। ओके, आगे देखते हैं इक्यानबे नंबर प्रश्न देखें, जन्म दर प्रति एक हज़ार संख्या क्या कहलाती है? बताएं क्या कहलाती है? इक्यानबे नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन क्या होगा? अपरिष्कृत जन्म दर, ऑप्शन इसका डी होगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों बानबे नंबर प्रश्न देखिए, योग दर्शन के संस्थापक कौन थे? योग दर्शन के संस्थापक कौन है मेरे प्यारे दोस्तों? तो बानबे नंबर बताने का प्रयास करें। आज बाबा रामदेव कौन सी जो है प्रोडक्ट बेच रहे हैं? तो पतंजलि का बेच रहे हैं ना। तो आपसे पूछ रहा कि योग दर्शन के संस्थापक कौन थे? बानबे नंबर, योग दर्शन के संस्थापक कौन थे? पतंजलि ऋषि ही थे। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं तिरानबे नंबर प्रश्न, मार्तंड सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? हमने बताया था मार्तंड सूर्य का पर्यायवाची होता है। मार्तंड सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है भैया? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन इसका ये करेक्ट होगा, जम्मू कश्मीर में स्थित है। ठीक, तिरानबे नंबर का ऑप्शन क्या करेक्ट आंसर होगा? ए ऑप्शन, जम्मू कश्मीर में स्थित है।
आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न चौरानबे नंबर प्रश्न आपके सामने आ चुका है स्क्रीन पर। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है मिलेनोमिया यानी कि त्वचा कैंसर जो होता है, त्वचा कैंसर मिलो जो है मिलेनोमिया रोग होता है, यानी त्वचा कैंसर, स्किन कैंसर जिसको कहते हैं, वह किसके कारण से होता है? तो वह मेरे प्यारे दोस्तों ओजोन क्षरण के कारण से होता है। किसके कारण से? ओजोन क्षरण, जो ओजोन परत की क्षरण हो रही है उसके कारण से क्या होता है, सूर्य की पराबैंगनी किरणों को ओजोन परत ही रोकती है। अब ओजोन परत जब जो है हट जाएगी तो सूर्य की पराबैंगनी किरणें आएंगी और तो आपकी त्वचा पर पड़ेंगी, इससे क्या होगा, स्किन कैंसर यानी कि चर्म जो कैंसर होता है वह आपके जो है शरीर में हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं पंचानबे नंबर प्रश्न देखते हैं, शीत निद्रा क्या होती है भाई? शीत ग्रीष्म ग्रीष्म निद्रा इसी को क्या कहते हैं, सॉरी जो है सर्द निद्रा को हम क्या कहते हैं, शीत निद्रा कहते हैं। ठीक, आगे देखते हैं पंचानबे नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, ए ऑप्शन। ओके, आगे देखते हैं छियानबे, इसका कहीं एग्जैक्ट मिलता नहीं है, समस्या इस बात की है। ठीक, लेकिन आपका जो है एक प्रकार से जो है एज्यूम करके और जो है एक प्रकार से उसको जो है अपने बुद्धि बुद्धि के हिसाब से या फिर अपने जो है एक प्रकार से बैकग्राउंड के हिसाब से पढ़े पढ़ने लिखने के अकॉर्डिंग आपको इसको बताना पड़ता है, बात ध्यान रखेंगे। ओके, सारी बातें आपके समझ में आ रही हैं, लगभग इसमें से सही के सही सारे के सारे होंगे। जो बताता हूँ एक प्रकार से जो डाउट्स होंगे उसको मैं बीच में बता देता हूँ कि हाँ सर इसमें डाउट्स हैं, तो उसको आप लोग मैनेज करेंगे। ठीक है, आगे देखते हैं छियानबे नंबर प्रश्न, मनुष्य संख्या वृद्धि दर है, तो उसमें जिसको भी पता हुआ आप उसमें बता दीजिएगा ताकि सभी लोगों का फायदा हो जाए जो भी स्टूडेंट्स हमको देख रहे हैं। ऐसे किसी को पता होगी कोई क्वेश्चन, किसी को कुछ नहीं पता, किसी को जो आपको पता है बातें वो मुझे नहीं पता, जो मुझे नहीं पता वो आपको नहीं पता, जो आपके बगल वाले को पता वो आपको नहीं पता, जो आपको पता वो आपके बगल वाले को नहीं पता। ठीक, मनुष्य जनसंख्या वृद्धि दर है भाई क्या है, इसको भी देख लीजिएगा। छियानबे नंबर प्रश्न, छियानबे नंबर का क्या होगा इसको देख लीजिएगा आप सभी लोग, क्या आकार बनता है। सत्तानबे नंबर भी देख लीजिएगा आप। ठीक, आगे बढ़ते हैं अट्ठानबे नंबर प्रश्न देखिए। अट्ठानबे नंबर प्रश्न है, मानवता का सबसे प्राचीन धार्मिक ग्रंथ कौन सा है? मानवता का सबसे प्राचीन धार्मिक ग्रंथ कौन सा है? तो भाई कौन सा, ऋग्वेद है। सबसे प्राचीन ग्रंथ आपका क्या है, ऋग्वेद। ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। ओके, अगला प्रश्न आपके सामने निन्यानबे नंबर, अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो कौटिल्य है यानी चाणक्य हैं। ठीक है, विष्णुगुप्त जिसका नाम है। ठीक, इनका नाम क्या है, विष्णुगुप्त। चाणक्य कौटिल्य को कौन नहीं जानता दुनिया में। अर्थशास्त्र के रचयिता, अर्थशास्त्र में राजनीति से बारे में बहुत सारी बातें बताई गई हैं। आज की राजनीति अगर कौटिल्य के हिसाब से चले ना तो कोई कभी हरा ही नहीं सकता। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने है, इंटरब्रीड जीवों का समूह एक निश्चित जगह पाया जाता है, पाया जाना होता है, और मतलब कि किस जगह पर, तो एक प्रकार से उसको क्या कहते हैं हम, जन, जन क्या बोल सकते हैं उसको। सौ नंबर प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी, समुदाय बोल सकते हो, कम्युनिटी। इंटरब्रीड जीवों का समूह एक निश्चित जगह में पाया जाता हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, समुदाय बोल सकते हैं। ओके, आगे देखते हैं, तो इतने करेक्ट आंसर हो गए आपके, इसको देख लीजिएगा, समुदाय होगा या फिर एक प्रकार से वैसे समुदाय ही होना चाहिए। ठीक है, एक निश्चित भूभाग में निवास करना समुदाय कहलाता है। ठीक है, उसमें सामुदायिकता होती है, निश्चित भूभाग में वो लोग निवास करते हैं, तो एक प्रकार से यह चीज़ें समुदाय ही कहलाती है, इंटरब्रीड जीवों का जो है समूह। ठीक, ध्यान रखेंगे।
एक निश्चित जगह में पाया जाना तो घनत्व भी हो सकता है, लेकिन अब यहाँ पर जीवों का पाया जाना तो समुदाय तो एक प्रकार से मनुष्यों को लिए बोला जाता, यहाँ पर घनत्व लगाइएगा, ठीक हो सकता है घनत्व ही हो, क्योंकि जीव बोला गया तो फंसा देते हैं यार इसमें। देखें जीवों का समूह, अब जीवों का समूह इसमें घनत्व हो सकता है, यहाँ पर सोचे अगर मनुष्य बोलता तो समुदाय होता। तो आप जो भी देखिएगा अब जल्द ही आपके सामने सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे आपके। तो इतनी सारी चीज़ें आपकी क्लियर हुई, ठीक। बस एक बार सलामी दीजिए तिरंगा को। जय हिंद, जय भारत। तो फिर मिलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों हम किसी नेक्स्ट जो है पेपर के साथ आपके साथ सॉल्व करवा करके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। ओके, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।